जैपूर में फिल्म पदमावती की शूटिंग के दौरान फिल्ममेकर संजे लीला भनसाली पर हमला किया गया इस खबर से तो आप सब वाकिफ ही हैं लेकिन हमले के बाद अब पूरा बॉलेवुड संजे लीला भनसाली के साथ आ गया है पूरी फिल्म इंडस्ट्री इस मामले का कड़ा विरोध कर रही है अनुराग कश्य, पृतिक रोशन, करण जोहर और तमाम फिल्मी हस्तियों ने इस हमले पर अपनी नाराजगी जताते हुए कई ट्वीट्स किये हैं इन सब के बीच सोनम कपूर ने आज बहुत ही बड़ा सवाल प्रधानमंत्री से पूछा है सोनम कपूर ने सोशल मीडिया पर प्रधानमंत्री मोदी का एक ट्वीट शेर करते हुए, उन्हें उनकी कही हुई बात याद दिलाई है सोनम ने लिखा है सर बस आपको याद दिलाना चाहती हूँ, गरतंत्र दिवस के कुछी दिन बाद अपनी बात रखने की वज़े से हमारी इंडस्ट्री इस तरह का अपमान छेल रही है और फिल्म के डारेक्टर संजलीला भनसाली के साथ मार पीट की और उनके कपड़े भी फाड़ दिये इन लोगों का आरोप है कि भनसाली ने अपनी फिल्म पदमावती में इतिहास के तथ्यों के साथ छेड़ छाड़ की है